नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Sagar Kalyan चैनल पर। और इसी के साथ शुरू करते हैं अपनी नई वीडियो जो बहुत इंपॉर्टेंट है उन बच्चों के लिए जो पास आउट हुए हैं 10th क्लास से, और बाकी सारे स्टूडेंट्स भी देख सकते हो। अगर आप अपने लिए कुछ करना चाहते हो, एक करियर पर्सपेक्टिव के थ्रू कुछ सोचा हुआ है आपने अपनी लाइफ के बारे में और आगे बढ़ना चाहते हो, ग्रो करना चाहते हो, अपनी सक्सेसफुल करियर को लेकर बहुत चिंतित हो, तो इसी के साथ शुरू करता हूँ। What to do after 10th class. 10th class के बाद आप क्या स्ट्रीम्स चूज़ करो, क्या ऑप्शंस है आपके पास, वो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो बिना किसी देरी के साथ शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़ जो समझने की है वो ये है कि इंडिया में एजुकेशनल बोर्ड्स चार टाइप के हैं। सबसे पहला सीबीएसई, दूसरा आईसीएसई, तीसरा आईबी और चौथा स्टेट बोर्ड्स। ये चारों अलग-अलग संस्थाएं हैं और इनका सिर्फ और सिर्फ मेन मकसद है आपको पास आउट कराना, ट्वेल्थ क्लास तक एक एजुकेशन प्राप्त करना आप कर सकते हो और एजुकेशन प्राप्त करते ही आप अपना स्पेशलाइजेशन, आप अपना करियर चूज़ कर सकते हो उस हिसाब से जिस हिसाब से आपने स्टडी की हुई है, राइट। अब आते हैं स्ट्रीम्स क्या-क्या होती है After 10th class और इलेवेंथ और ट्वेल्थ करने के लिए। देखो आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस है 10th क्लास के बाद करने के लिए, जैसे कि इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास कर सकते हो एज़ यूजुअल। उसके अलावा क्या होता है कि आप आईटीआई कोर्सेज चूज़ कर सकते हो। आईटीआई कोर्सेज का मतलब इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, जिसके अंदर आप स्पेशलाइजेशन, एक स्किल प्राप्त करोगे, उसके अकॉर्डिंग आपको जॉब मिल जाएगी। पर ये जॉब बहुत लो पेड जॉब होगी, ये उन बच्चों के लिए जो अफोर्ड नहीं कर सकते एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स में, राइट। और उसके अलावा डिप्लोमा भी कर सकते हो, 10th के बाद सीधा जाके डिप्लोमा कर सकते हो और उसके अकॉर्डिंग आप जॉब्स के लिए सर्च कर सकते हो। अब मैं बेस्ट रिकमेंड करूँगा कि आप सभी इलेवेंथ और ट्वेल्थ ज़रूर करें। इलेवेंथ और ट्वेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे करियर के लिए और बहुत सारे ऑप्शंस खुल जाते हैं और एक डाइवर्सिटी आती है, एक वल्नरेबिलिटी आती है, एक मैच्योरिटी आती है और एक अच्छा एजुकेशन आपको मिल पाता है। इलेवेंथ और ट्वेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट क्लासेस हैं, बहुत ये दो साल बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट, हम सभी जानते हैं। पर हम ये भी भूल जाते हैं कि इसके बाद आने वाले छः साल, इसके बाद आने वाले छः साल इतने इंपॉर्टेंट होते हैं, ज़्यादातर 90% ऑफ द स्टूडेंट्स ध्यान नहीं देते और जो कि देना चाहिए। अब मेन चीज़ पे आते हैं कि स्ट्रीम्स क्या-क्या मिलती है 10th क्लास के बाद। 10th क्लास पास आउट करते ही आप 11th क्लास में आओगे तो आपको क्या-क्या स्ट्रीम्स चूज़ करने को मिलेगी।
सबसे पहली Science चूज़ कर सकते हो, दूसरा Commerce, तीसरा ह्यूमैनिटी Arts. अब इसके अंदर क्या-क्या सब्जेक्ट्स है वो मैं थोड़ा सा बता देता हूँ जल्दी जल्दी। Physics, chemistry, biology, mathematics and English language, ये है Science सब्जेक्ट्स। Commerce के अंदर आते हैं accountancy, economics, business studies, mathematics and English, English language optional में है। मैथमेटिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जो Commerce सेक्शन में ऑप्शनल में दिया गया हुआ है। और ट्वेल्थ क्लास में, अब ट्वेल्थ क्लास में Commerce में एक चेंजेस आ जाते हैं ऑप्शनल में, आपको इंफॉर्मेटिक्स प्रैक्टिसेस एक ऐसा सब्जेक्ट है जो मेरे को अभी नया पता लगा है कि वो भी ऑप्शंस में है, राइट। शायद मैथमेटिक्स के साथ ऑप्शंस में है या फिर इंग्लिश लैंग्वेज के साथ ऑप्शंस में है, ये आपको देखना पड़ेगा, मुझे ज़्यादा नहीं पता। देखो Arts हम सभी जानते हैं, Arts के अंदर बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ें जो बहुत थियोरेटिकल है, ज़्यादा प्रैक्टिकल पर फोकस नहीं है और एक सिंपल सब्जेक्ट्स हैं, उसके अकॉर्डिंग आप इजीली पास आउट हो जाते हो, राइट। इसी के साथ शुरू करता हूँ अपना एक्सपीरियंस भी साथ में मैं बताने चाहता हूँ आप सभी लोगों को कि मेरा जो 10th क्लास पास आउट हुआ वो आईसीएसई बोर्ड से हुआ। तो अब मैं शुरू करता हूँ आप सभी को बिल्कुल सिंपल तरीके से समझाना अपने एक्सपीरियंस के मुताबिक। मैंने आईसीएसई बोर्ड से पास आउट किया 10th क्लास। अब, अब नोट्स निकाल लो अपने, नोटबुक या कोई भी ऐसी चीज़ हो, पेन हो, पेंसिल हो, कुछ भी निकाल लो। अब साथ के साथ समझने की कोशिश करो। अब जैसे कि आप अगर 10th क्लास में हो अभी, इस मोमेंट पर, इस मोमेंट पर आप नोट्स लिखो कि आपको ऐसी ऐसी चीज़ें क्या पसंद है जो आपको करनी है। कहने का मतलब ये है आपका कोई ड्रीम होगा, आपका कोई करियर होगा, आपका कोई प्रोफेशन होगा जो चूज़ करना है आपने। अगर आपको नहीं भी पता तो आप इंटरेस्ट ढूंढो कि आपका इंटरेस्ट किस चीज़ में है। अब मैं अपना बताता हूँ, अपना बताता हूँ, मैं सिंपल तरीके से बताता हूँ। देखो मेरा इंटरेस्ट था सबसे पहले तो कंप्यूटर्स, फिर आईआईटी। उस वक्त जब मैं पास आउट होने जा रहा था उस वक्त आईआईटी का इतना क्रेज़ था, इतना क्रेज़ था, बस पूछो मत। इंजीनियरिंग के लिए बहुत सी दुनिया भागे जा रही थी, भागे जा रही थी। जैसे कि गवर्नमेंट कॉलेजेस बहुत अच्छे माने जाते हैं इंडिया में, वहाँ पर एडमिशन हो पाता है आईआईटी अगर आपने क्लियर कर लिया। अब साथ के साथ Science, Science एक ऐसा सब्जेक्ट था वो मुझे बहुत अच्छा कह सकते हैं कि मेरे को फील अच्छा होता था कि जब मैं पढ़ता था मुझे कंसेप्ट बहुत अच्छे से समझ में आते थे और बहुत अच्छा भी लगता था, कुछ नया सीखने को मिल रहा है। जैसे फिज़िक्स एक ऐसा सब्जेक्ट था जहाँ पर हम कैलकुलेशन भी करते थे और रीजनिंग भी ढूंढते थे कि ये इसकी वजह क्या है पीछे, राइट। बाकी एक अंदर ही अंदर मैं अपना इंटरेस्ट भी बता देता हूँ क्या मेरा इंटरेस्ट था उस समय।
मूवीज़ जैसे हम देखते थे टीवी पर, तो मूवी फिल्म मेकिंग बहुत पसंद था मुझे। मुझे इतना ज़रूर आइडिया था कि मुझे एक दिन एक दिन मौका मिलेगा, ज़रूर करूँगा। मूवी कोई ना कोई ऐसी बनानी है जो बिल्कुल देखने लायक हो, स्टोरी हो, इमोशंस हो, बहुत सारी चीज़ें डालनी है यार, ड्रामा, इमोशंस, एक रियल लाइफ एक्सपीरियंस काउंट हो, सब कुछ सब कुछ। एनिमेशन, एनिमेशन एक ऐसी चीज़ है जो बिल्कुल ही डिफरेंट जॉनरा में आ जाता है। कार्टून्स वगैरह, अगर आपने कार्टून्स देखे हैं तो कार्टून्स में स्केच वगैरह मेरे को काफ़ी पसंद था, ड्राइंग्स करना, बहुत सारी चीज़ें करना बहुत पसंद था, तो मेरे को बहुत अच्छा लगता था, राइट। अब मैंने ये नोट्स निकाले, बनाए उस प्रेजेंट मोमेंट पर कि मेरे को उस समय क्या पसंद था, राइट। आप भी ऐसे नोट्स बनाओ कि आपको प्रेजेंट मोमेंट पर क्या पसंद है, राइट। लिख दो, एक, एक बार लिख दो बिना सोचे समझे। अब आगे क्या करना है, थोड़ा बहुत गूगल पर सर्च करो इस चीज़ को कि इसमें करियर क्या-क्या बनते हैं, करियर क्या-क्या हो सकते हैं इसके अंदर। जैसे ही आप सर्च करोगे, ये एक दिन का काम नहीं है, ना ही दो दिन का काम है, ये रेगुलर होना पड़ेगा आपको। तीस दिनों के लिए, साठ दिनों के लिए, नब्बे दिनों के लिए या फिर छः महीने के लिए रेगुलर। जैसे कि आपने कम से कम पंद्रह या आधा घंटा गूगल पर सर्च करके बिताना है कि ये सब क्या होता है, ये सब क्या होता है, ताकि आप सीख सको। बहुत अच्छा इन्फॉर्मेशन मिलेगा अगर आप सर्च करो अच्छे से, कौन-कौन सी फील्ड्स आती हैं, सब कुछ पता लगेगा। कंप्यूटर्स के अंदर, कंप्यूटर Science के अंदर क्या होता है, राइट, कि जैसे कोडिंग्स के बारे में पता चलेगा, सॉफ्टवेयर्स के बारे में पता चलेगा, एडिटिंग होती है, म्यूज़िक होता है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी ऐसी होती है जो आपको नया निकल के आएगा, राइट। अब आईसीएसई में मेरे 10th पास आउट होने से मेरे जो परसेंटेज जो निकल के आया है वो मैं सच बता रहा हूँ, 69% ओवरऑल मिले थे मुझे। इसी के साथ अब शुरू करने जा रहा हूँ सबसे इम्पोर्टेंट, आपको करना क्या होगा। अब अब आपको करना क्या होगा, जैसे आपने प्रेजेंट मोमेंट लिख दिया कि भाई मुझे ये पसंद है, ये पसंद है, ये करना है, ये करना है, राइट। अब साथ के साथ एट्थ, नाइन्थ और 10th क्लास, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तीन साल। अब एट्थ में जो करते हो ना आप, नाइन्थ क्लास में वो हैबिट बन जाती है, 10th क्लास में आते आते वो एडिक्शन बन जाती है उस चीज़ की, आप छोड़ नहीं पाओगे, चाहे वो आपकी बुरी आदत हो, चाहे वो आपकी अच्छी आदत हो, चाहे वो आपकी एक नॉलेज हो, स्किल्स हो। ये ऐसा टाइम है जब आप बहुत ज़्यादा सीखते हो, बहुत नई नई चीज़ें पता लगती है, आपका माइंड बहुत ज़्यादा जल्दी ग्रो होता है, मेंटली भी होता है, फिजिकली भी होता है। पहले टीनेज आता है, फिर एडल्टहुड आता है। तो ये एट्थ, नाइन्थ और 10th बहुत इंपॉर्टेंट है। अब एट्थ में आपने क्या-क्या पसंद किया वो लिखो।
आपने क्या-क्या नया सीखा और क्या-क्या पसंद किया, इंटरेस्ट क्या लिया, वो लिखो एक बार। जैसे कि मुझे क्या इंटरेस्ट था, मैंने क्या किया, ड्राइंग्स, स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स के अंदर जैसे क्रिकेट, फुटबॉल पसंद करता था यार, मैं बहुत ज़्यादा पसंद करता था। स्टडी कुछ हद तक करता था लेकिन ज़्यादा नहीं करता था। अब एक चीज़ की कमी थी, अब एक चीज़ की मेरे अंदर कमी थी, वो थी कॉन्फिडेंस की। कॉन्फिडेंस मेरे अंदर बिल्कुल नहीं था कि अगर मेरे को किसी चीज़ के अंदर पार्टिसिपेट करना पड़े, जैसे ड्रामा होते हैं, एलोक्यूशन होते हैं, बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती है क्रिएटिवली, तो मेरा बिल्कुल भी कॉन्फिडेंस नहीं था, मेरे अंदर बिल्कुल भी क्षमता नहीं थी कि मैं वो सब कर पाऊँगा अपने लिए, राइट। कोई ऐसा रास्ता नहीं मिला कि मुझे कोई इंकरेजमेंट मिले कि मैं इसमें अच्छा हूँ, राइट। मुझे खुद भी लगता था कि मेरे लिए नहीं बना ये काम। उस समय जैसा माहौल था उस हिसाब से मैंने बताया आपको। अब, अब एक चीज़, जो लिस्ट बना रहे हो ना, उसमें आपको खुद को लगना चाहिए कि आप बहुत अच्छे हो उस चीज़ के अंदर, यू आर टू गुड, तभी वो लिस्ट में नाम लिखना, तभी वो चीज़ें लिखना जो आपको पसंद है। अगर आप खुद को अच्छा मानते हो सच में दिल से, तब लिखना वो नोट्स करके, राइट। मेरे जो सब्जेक्ट्स थे उसके अकॉर्डिंग मेरे को क्या पसंद था और क्या नहीं पसंद था, ये ज़रूरी है। स्ट्रीम्स जब चूज़ करते हैं तो हमें सब्जेक्ट्स देखने पड़ेंगे कि हमें क्या पसंद आता है क्या नहीं, उसके हिसाब से चूज़ करना पड़ेगा। अब हमारे पास तीन ऑप्शंस हैं, अब तीन ऑप्शंस के अलावा और ज़्यादा कुछ तो है नहीं, हमें तीन में से एक चूज़ करना पड़ेगा, राइट। अब जैसे कि मेरे पास सब्जेक्ट्स थे मैथमेटिक्स, जो सबसे इम्पोर्टेंट है और सबसे इम्पोर्टेंट माना जाता है। मैं इतना अच्छा नहीं था मैथमेटिक्स में, फिर भी, फिर भी मैं इम्पोर्टेंट मानता हूँ इसको कि ये अगर आप वी को समझ में नहीं आता सब्जेक्ट, अच्छा नहीं लगता, तो फिर भी करें, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चाहे आप कोई भी काम करो, चाहे आप कोई भी चीज़ें रियल लाइफ में एक्सपीरियंस करो, तो मैथमेटिक्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। इसके बिना आपका माइंड है ना ग्रो नहीं कर सकता, मैं इतना जानता हूँ। इंग्लिश, जैसे कि मैथमेटिक्स मेरे को पसंद नहीं था, मैं फिक्र नहीं करता, लेकिन मैंने किया, राइट। इंग्लिश, इंग्लिश बहुत वीक थी मेरी, पास आउट सिंपल, जैसे कि मेरे 50-60% आते थे एट मोस्ट। हिंदी में भी मैं बहुत वीक था, 50-60% सेम, मैं इतना अच्छा नहीं था इंग्लिश और हिंदी में। साइंस, फिजिक्स, फिजिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट था जो मेरे को बहुत पसंद था। मेरे लिए ऐसा लगता था कि ये सब्जेक्ट तो मेरे लिए बना है यार, मज़ा आ जाता था पढ़ के, समझ के भी मज़ा आता था, एग्ज़ाम देकर भी मज़ा आता था, सब कुछ अच्छा लगता था फिजिक्स के अंदर। अब साथ के साथ बायोलॉजी, बायोलॉजी में तो मैं ज़ीरो था, ज़ीरो। मेडिकल करना चाहते हो, आपका इंटरेस्ट है इसके अंदर, तो आप इंपॉर्टेंट नोट्स में लिख सकते हो कि हाँ मेरा इंटरेस्ट है बायोलॉजी में, राइट। हर इंसान का अपना अपना माइंड होता है, राइट, अपनी अपनी सोच होती है, अपना अपना तरीका होता है देखने का, समझने का, इंटरेस्ट पैदा होने का, राइट। अब बायोलॉजी के बाद आते हैं जैसे कि और भी सब्जेक्ट्स थे हमारे पास, history and civics, environmental studies, computer science, computer application. Computer application के अंदर हमें कोडिंग सिखाया जाता था, blue J programming. Blue J programming कह सकते हैं हम जावा प्रोग्रामिंग से पहले जो सिखाई जाती है हमें, सबसे बेसिक होता है। और उस समय हमें समझ में भी नहीं आया, मुझे तो समझ में भी नहीं आया कि ये प्रोग्रामिंग में है क्या, राइट। एक बस इतना था कि इंटरेस्ट था, लिया सब्जेक्ट और कर लिया <laughs> और लेकिन अच्छा लगा, लेकिन अच्छा लगा, नई चीज़ सीखने को मिली। M S Word, presentation, Excel, Paint, सबसे पहला स्टेप अगर आपको कंप्यूटर में सीखना है तो ये है, बच्चों के लिए, बच्चों के लिए तो ये है। उसके बाद प्रोग्रामिंग से थोड़ा सा अंदाज़ा लग जाता है आपको किस तरह से कंप्यूटर वर्क करता है, क्या होता है, और कंपाइल करके जो प्रोग्राम निकल के आता है, रिजल्ट निकल के आता है, वो कैसे निकल के आता है, सब कुछ ये इस चीज़ की अंडरस्टैंडिंग होनी बहुत ज़रूरी है, हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर। अब ये कह सकते हैं आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि मेरा एक तो कंप्यूटर एप्लीकेशन में इंटरेस्ट था, मेरा एक फिज़िक्स में इंटरेस्ट था, मतलब कि Science में इंटरेस्ट था। अब आते हैं सबसे अलग तरीके से मैं समझाना चाहता हूँ। देखो हमारे पास तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, Science, Commerce एंड आर्ट। अब हम तीनों में से ही चूज़ कर सकते हैं। अगर, अगर इनमें से स्पोर्ट्स होता, अलग से ऑप्शन, स्ट्रीम अलग होती, तो मैं स्पोर्ट्स चूज़ करता पक्का। अगर म्यूज़िक, जैसे बैकग्राउंड म्यूज़िक बनते हैं आजकल, बॉलीवुड में काम आते हैं, म्यूज़िक इंडस्ट्री में काम आता है, बैकग्राउंड बीट्स बनाते हैं कंप्यूटर से, राइट, वो सीखना पड़ता है। तो वो चीज़ें अगर स्ट्रीम्स में इंक्लूड होता तो मैं पक्का करता। Videos editing, Adobe Premiere Pro, Adobe After Effects, बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं जो सीखने के लिए है। डेवलपर्स सीखते हैं, डिज़ाइनर्स सीखते हैं, बहुत सारे आर्टिस्टिक जो बंदे हैं, जो क्रिएटिव सोचते हैं, जो बिजनेसेस कर रहे हैं आज के टाइम में, चाहे वो मीडिया कंपनी हो, चाहे वो एक जर्नलिस्ट का काम क्यों ना हो, हर चीज़ में ज़रूरत है इस चीज़ की। तो ये अगर स्ट्रीम्स के अंदर होता तो मैं पक्का करता, हंड्रेड परसेंट करता। और साथ के साथ अगर एनिमेशन होता तो मैं ये भी ज़रूर ले लेता अगर होता तो। पर हमारे पास क्या है, सिर्फ तीन ऑप्शन है, Science, Commerce, आर्ट। अब ये ऑप्शन दिए गए हैं तो हमें यही चूज़ करने पड़ेंगे, इनमें से चूज़ करना पड़ेगा। अगर आप Commerce से समझो, ये सिर्फ बिजनेस वर्ल्ड का थोड़ा कंसेप्ट बता देता है, समझा देता है। अगर आपकी कैलकुलेशन अच्छी है, मैथमेटिक्स अच्छी है, आपको इंटरेस्ट है थोड़ा सा ट्रांजैक्शंस में, ट्रेडिंग में, किस तरह से प्रॉफिट कमाना है, इन्वेस्टमेंट कैसे होती है, ये सब चीज़ें, बिजनेस से रिलेटेड, मार्केटिंग, बजट, बहुत सारी चीज़ें हैं। It's all about calculations. Economy किस तरह से डिपेंड करती है, क्या प्रोसेस है, किस तरह से हम शुरू कर सकते हैं एक छोटे से बजट में कोई भी काम, या फिर अकाउंटेंट संभालना, कोई भी हिसाब किताब संभालना, जैसे कि मैंने किसी के साथ लेन देन किया, उसका अकाउंट रखना अच्छे से संभाल के, उसकी कैलकुलेशंस करना, सब कुछ ये Commerce के अंदर आता है। Commerce के अंदर हर बिजनेस कंसेप्ट को आप अच्छे से सीख सकते हो। ये उन बच्चों के लिए मैं रिकमेंड करूँगा जो मैथमेटिक्स में ज़रूर अच्छे हैं, बहुत अच्छे से समझते हैं कि हाँ मैथमेटिक्स का बहुत रोल है इसके अंदर, और साथ के साथ साथ के साथ इंग्लिश का इंग्लिश का भी कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन का हर जगह रोल है। देखो अगर हम कुछ सीख सकते हैं तो ये इम्पोर्टेंट दो सब्जेक्ट हैं, मैथमेटिक्स, इंग्लिश। ये आपको ग्रोथ में बहुत काम आएगा। मैथमेटिक्स तो Commerce में बहुत इंपॉर्टेंट है यार, समझने की कोशिश करो। Science एंड Commerce बहुत इंपॉर्टेंट है रियल लाइफ में भी। अब आर्ट पे आ जाते हैं। आर्ट उस टाइम जब मैं उस टाइम जैसे पढ़ रहा था, मैंने आर्ट क्यों नहीं ली? आर्ट उस टाइम कोई वैल्यू नहीं समझता था। मैं भी, मुझे भी अगर आर्ट की तरफ तो मैंने देखा भी नहीं कि ये आर्ट भी कोई सब्जेक्ट है, क्या होता है क्या नहीं होता, मैंने कुछ इंटरेस्ट नहीं लिया इसके अंदर। वो इसलिए नहीं लिया मैंने क्योंकि ये थिंकिंग थी लोगों की, ये थिंकिंग मेरे अंदर भी थी कि अगर मैंने आर्ट ले लिया ना तो मेरा करियर है ही नहीं कुछ भी। शायद आज भी पेरेंट्स ऐसा सोचते हों कि अगर बच्चा Arts ले तो इसके बस का कुछ नहीं है, सबसे वीक बच्चा है, राइट। लेकिन लेकिन जो Arts वाले स्टूडेंट्स होते हैं ना, वो बहुत सोच कर समझ कर सब्जेक्ट लेते हैं। कई बच्चे कई बच्चे लेते हैं। जैसे कि अगर आपको सिविल सर्विस एग्जामिनेशन क्लियर करना है, मेहनत करनी है, थोड़ा सा गवर्नमेंट जॉब्स के लिए जाना है, तो बेस्ट आर्ट सब्जेक्ट है, बेस्ट है, सबसे बेस्ट है। धीरे धीरे चेंजेस आ रहे हैं लाइफ में, सोसाइटी में, तो देखकर Arts में भी बहुत बच्चों का रुझान बढ़ चुका है। अब साथ के साथ मैं बताना चाहूँगा कि आपको अगर Science और Commerce में से चूज़ करना पड़े तो मैं चाहूँगा कि अगर आप सिंपल सिंपल ऐसे समझो कि Science तो आपके लिए एक ऐसी चीज़ है जहाँ पर आपका माइंड सही तरह से ग्रो कर पाएगा, आप सोच पाओगे सही तरह से, आप समझ पाओगे कि लाइफ में कितनी मुश्किलें हैं, उसका चैलेंज एक्सेप्ट कर कर फेस करना और फिर उसको अच्छे से सॉल्यूशन में तब्दील करना, वो सभी चीज़ें, प्रोसीजर, प्रोसेस, वो सभी चीज़ें आप सीख पाओगे ग्रेजुअली।
धीरे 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 आपको कोई प्रॉब्लम मिली, उसका सॉल्यूशन निकालना है और फिर उसके बाद उसको समझना है, उसका रीज़न क्या है सॉल्यूशन का, क्यों निकाला हमने वो सॉल्यूशन, क्या प्रॉब्लम थी, क्या एक्चुअली में वो प्रॉब्लम एग्जिस्ट करती है। तो इन सब चीज़ों का बहुत महत्व है Science के अंदर। Commerce के अंदर मैं इतना नहीं जानता टू बी ट्रू, लेकिन इतना जानता हूँ ये सब खेल अकाउंटेंट का है, अकाउंट, अकाउंट रखने का है, हिसाब किताब, जैसे हिसाब लेना देना, ट्रांजैक्शन, ट्रेडिंग, इकोनॉमी, सब ये चीज़ें आ जाती है Commerce के अंदर। पैसा, पैसे का खेल सब, ठीक है। अब Science के अंदर आपके पास ऑप्शन ही ऑप्शन है, आप आर्टिस्टिक लाइफ जी सकते हो, आपकी थिंकिंग थोड़ा क्रिएटिव होगी, आप अच्छे से बेहतर तरीके से सोच पाओगे। मैं इन तीनों में से आप सभी को रिकमेंड करूँगा, जो भी आप चूज़ करते हो आप बिल्कुल सही हो, बिल्कुल सही हो। आपको सिर्फ और सिर्फ एक बार प्रेजेंट मोमेंट का एक नोट्स बनाना पड़ेगा। अभी फ़िलहाल आप 10th क्लास में हो तो आपको इंटरेस्ट क्या है, आपका करियर क्या बन सकता है उसके अंदर, ये सब सर्च करो, गूगल पर सर्च करो, गूगल पर सर्च करो। और मैंने ये वीडियो बहुत बड़ी बनाई है सिर्फ और सिर्फ इसी चीज़ के लिए कि आप सीख सको, अच्छे से सीख सको। सभी बच्चे, सभी बच्चे इतने समझदार तो है, अपने लिए कुछ वो करना चाहते हैं लाइफ में, राइट? सभी सोचते हैं। और जैसे कि आपने यूट्यूब पर सर्च किया होगा After 10th class की क्या कर सकते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए सबसे बेस्ट होगी अगर आप अच्छे से समझो चीज़ों को दोबारा, अगर दोबारा देखनी हो ये वीडियो दोबारा देखो और अच्छे से नोट्स डाउन करो और रिसर्च करो, सर्च करो। अगर आपके पास कोई भी ऐसा क्वेश्चन है, कोई भी सवाल है जो आपके मन में आ रहा है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अगर आप ये वीडियो देख रहे हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, मैं कोशिश करूँगा उस पर भी आपके लिए कुछ नया कमेंट और कुछ नया इन्फॉर्मेशन आप सभी को दूं, ताकि आपको मदद मिले आपके करियर में, आपकी लाइफ में, आपको जो सही डायरेक्शन है वो मिले। और मैं सिर्फ इतना कहूँगा, आपको जो इंटरेस्ट है वो सबसे पहले रखो और साथ के साथ अपना कॉन्फिडेंस गिरने मत दो, चाहे आपके सामने दुनिया आपके अगेंस्ट क्यों ना हो, आपके अपोजिट क्यों ना हो, आपको भरोसा रखना है अपने खुद पर कि आप सबसे बेस्ट हो उस काम में जो आप कर सकते हो, जो आपको लगता है आप अच्छे हो। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर ही ख़त्म करता हूँ। इसी के साथ thanks for watching this video. मैं बहुत मेहनत से ये वीडियो बना रहा हूँ आप सभी के लिए, आप सभी के लिए, ताकि आप सीख सको, सीख सको। Thanks for watching this video. I hope you like this.